हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज का वीडियो उनके लिए बेनिफिशियल होगा जो UPPSC मेंस की तैयारी कर रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश की जो Agriculture Export Policy है 2019 का, इसको यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ये जो प्रश्न है UPPSC 2023 के जनरल स्टडीज़ पेपर सिक्स में पूछा गया है। जैसा कि आपको पता होगा कि ऑप्शनल पेपर UPPSC ने हटा दिया है और उसके जगह जगह पे UP स्पेसिफिक दो पेपर इंट्रोड्यूस किया गया है, जनरल स्टडीज़ फिफ्थ और छठवां। तो यहाँ पे जो छठा जनरल स्टडीज़ है उसमें ये 2023 में क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए, Uttar Pradesh Agriculture Export Policy को डिस्कस करने से पहले कुछ हमारा की फैक्ट देख लेते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में, जो कि प्रीलिम्स और मेंस के आंसर राइटिंग में आप इसका यूज कर सकते हैं। देखो, उत्तर प्रदेश का फाउंडेशन डे कब मनाया जाता है? 24 जनवरी को मनाया जाता है। फर्स्ट टाइम 2018 में मनाया गया था, लेकिन UP गवर्नमेंट ने 2017 यानी मई 2017 में सबसे पहले बोला था कि हम लोग UP का फाउंडेशन डे 24 जनवरी को मनाएँगे। ठीक है, तो घोषणा कब किया गया था UP गवर्नमेंट द्वारा? 2017 में। कब से मनाया जा रहा है? 2018 से मनाया जा रहा है। कब है UP का फाउंडेशन डे? 24 जनवरी। इसको आप ध्यान रखिएगा। एरिया वाइज बात करें तो UP का जो जियोग्राफिकल एरिया है वो है दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस स्क्वायर किलोमीटर। ठीक है, और यदि इंडिया के रेस्पेक्ट में बात किया जाए तो इंडिया का 7.3% एरिया जो है UP का है। स्टेट वाइज बात किया जाए तो UP चौथे नंबर पे आता है। ठीक है, एरिया वाइज पहले नंबर पे राजस्थान, दूसरे पे मध्य प्रदेश, तीसरे पे महाराष्ट्र, चौथे पे UP. यदि पॉपुलेशन वाइज बात करें तो UP का 2011 की जनगणना के हिसाब से सबसे पॉपुलस जो कंट्री स्टेट है UP अपना, और UP का पॉपुलेशन है 19.98 करोड़। ठीक है, लगभग में 20 करोड़ के आबादी का अपना राज्य है। और यदि इंडिया के रेस्पेक्ट बात करें तो इंडिया का जो साढ़े सोलह परसेंट पॉपुलेशन UP में रहती है। ठीक है, ये हो गया फाउंडेशन डे, एरिया और पॉपुलेशन। अब जीडीपी की बात करें तो UP अभी रिसेंट में न्यूज आया है कि UP हमारा जीडीपी के मामले में दूसरा बड़ा राज्य हो गया है महाराष्ट्र के बाद। ठीक है, महाराष्ट्र के बाद दूसरा बड़ा हमारा जीडीपी के मामले में UP है। टॉप टॉप हमारे क्रॉप्स की बात करें तो UP हमारा वीट के क्षेत्र में, शुगर केन के क्षेत्र में, मिल्क के क्षेत्र में और पोटैटो के क्षेत्र में, इन सारे ही क्रॉप में टॉप टॉप में है, यानी कि नंबर वन प्रोड्यूसर है अपना UP. अदर जो प्रीलिम्स में हमारे की फैक्ट पूछ लेते हैं, इकोलॉजिकल जोन। UP में कितने इकोलॉजिकल जोन है? UP में चार हमारे इकोलॉजिकल जोन है, तराई, गंगेटिक प्लेन, भाभर और विंध्या रीजन। ठीक है, यदि एग्रो क्लाइमेटिक जोन की बात करें तो UP में आठ हमारे, नौ हमारे एग्रो क्लाइमेटिक जोन है। ठीक है, इकोलॉजिकल जोन हमारे चार हैं, लेकिन एग्रो क्लाइमेटिक जोन हमारा देखोगे तो UP में नौ है। ठीक है, वैसे ओवरऑल हमारी जो क्लाइमेट है सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट है, लेकिन एग्रीकल्चर और सॉइल, रेनफॉल और रिलीफ के हिसाब से UP को नौ एग्रो क्लाइमेटिक जोन में बांटा गया है। इन नाइन एग्रो क्लाइमेटिक जोन की आप देखोगे तो यहाँ पे मैप में दिखाया गया है। तो सबसे पहले आप देखोगे तराई, ठीक है, तराई के बाद आपको वेस्टर्न प्लेन और सेंटर वेस्टर्न प्लेन ये वाला हो गया, ठीक है, semi arid south western plain ये वाला एरिया ब्रज वाला, ठीक है, फिर आपको सेंट्रल प्लेन, फिर बुंदेलखंड और ये हमारा विंध्या रेंज हो गया, ठीक है, फिर ईस्टर्न वाला प्लेन और फिर नॉर्थ ईस्टर्न प्लेन। तो टोटल हमारी नौ एग्रो क्लाइमेटिक हमारा जोन है UP में। और इंडिया की टोटल 9.77 परसेंट जीडीपी UP से आती है, ठीक है, और सॉरी एक्सपोर्ट का ये डेटा है। और एक्सपोर्ट के संदर्भ में बात करें तो UP जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट के मामले में पाँचवें पोजीशन पे है, ठीक है, एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट के मामले में UP पाँचवें पोजीशन पे है। पहले नंबर पे गुजरात है, दूसरे पे महाराष्ट्र है, फिर वेस्ट बंगाल, फिर आंध्र प्रदेश, उसके बाद हमारा UP का नंबर आता है। एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट का जो इंडिया का टोटल 9.77 परसेंट UP से जाता है। जो UP में जो 50 परसेंट से ज़्यादा जो एग्रीकल्चर गुड्स हमारा जो एक्सपोर्ट होता है उसमें हमारा बफेलो का मीट आता है, ठीक है, यानी भैंस का मीट और इसके अलावा प्रोसेस्ड जो हमारी मीट है वो UP से ज़्यादा एक्सपोर्ट होती है। ये सारे हमारा की फैक्ट हो गया UP के बारे में और UP के एग्रीकल्चर के बारे में। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन 2023 में जनरल स्टडीज पेपर सिक्स में जो पूछा गया है, यहाँ पे पूछ रहा है कि उत्तर प्रदेश के कृषि निर्यात नीति 2019 राज्य में कृषि निर्यात गतिविधियों को कैसे मजबूती प्रदान करती है? यानी कि यहाँ पे आपको बताना है कि जो UP का Agriculture Export Policy 2019 है, वो हमारा एक्सपोर्ट एक्टिविटीज़ में कैसे स्ट्रेंथन किया है कि UP और भी ज़्यादा एक्सपोर्ट करे, उसके लिए कैसे हेल्पफुल रहा है हमारा Agriculture Export Policy 2000। देखो 2019 की जो UP की एक्सपोर्ट पॉलिसी आई थी, Agriculture Export Policy, वो जो यूनियन गवर्नमेंट यानी कि सेंट्रल लेवल पे जो एक्सपोर्ट पॉलिसी आई थी एग्रीकल्चर की, वो हमारे 2018 में आया था। तो 2018 के ही लाइन में, यानी कि सेम उसी लाइन में UP ने अपना Agriculture Export Policy यहाँ पे रिलीज किया। और इसकी जो की फीचर्स हैं, की फीचर्स में हमारी पहला आप बोल सकते हो कि इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क बनाए गए थे, ठीक है। यानी कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो भी हमारे स्टेट गवर्नमेंट के अंदर जो भी डिपार्टमेंट आते हैं, जैसे आप देख लोगे यहाँ पे agriculture department, agriculture marketing, agriculture foreign trade department, ठीक है, राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद, एनिमल हस्बेंड्री, देखो इन सारे डिपार्टमेंट के मेंबर कुल साथ में लेते हुए एक स्टेट लेवल की एक्सपोर्ट मॉनिटरिंग कमेटी की गठित किया गया, ठीक है। स्टेट लेवल की एक्सपोर्ट मॉनिटरिंग कमेटी यहाँ पे गठित किया गया है और उसके जो चेयर पर्सन होंगे वो चीफ सेक्रेटरी ऑफ उत्तर प्रदेश होंगे, यानी कि यहाँ पे सीएम नहीं होगा, ठीक है। चीफ सेक्रेटरी जो होंगे UP का वो इसके चेयरपर्सन होंगे और इसमें मेंबर जो होंगे UP के सारे जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के जो मेन हेड हैं वो हमारा इसमें मेंबर होंगे। और इन सारे यानी कि ये जो हमारी स्टेट लेवल की जो एक्सपोर्ट मॉनिटरिंग कमेटी है ये डिसीजन लेगी कि कैसे हम एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट को कैसे हम बढ़ा सकें, ठीक है। इसके बारे में ये डिसीजन लेगी। ये हमारा हाईएस्ट बॉडी है हमारा एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए, स्पेसिफिकली हमारा एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए। ये हमारा पहला एक फीचर्स हो गया 2019 की पॉलिसी में। दूसरा यहाँ पे एग्री जो एग्रीकल्चर की क्लस्टर बनाने की बात हुई है, ठीक है। जैसे कि हम लोग देखे थे कि नाइन हमारे एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स हैं, ठीक है। उसी तरह से बहुत सारे UP में अलग अलग एग्रीकल्चर की क्लस्टर बनाए गए हैं, एग्रीकल्चर के डिवीजन बनाए गए हैं based on agro climatic zone. और उस एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स में भी आप देखोगे तो जैसे वन प्रोडक्ट वन डिस्ट्रिक्ट वाला जो कॉन्सेप्ट है, वैसे यहाँ पे एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट करने के लिए भी पर्टिकुलर जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस हैं पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में उस पर ज़्यादा फोकस किया गया है। जैसे कि एग्जाम्पल तौर पे आगरा वाला जो रीजन है, ठीक है, वहाँ पे पोटैटो की ज़्यादा पैदावार होती है तो पोटैटो के एक्सपोर्ट पे ध्यान यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा मथुरा जो ब्रजभूमि है, वहाँ पे आप देखोगे तो मिल्क प्रोडक्ट्स को ज़्यादा ध्यान दिया गया है और प्रयागराज का जो गुआवा है फ़ेमस है, उस पर ध्यान दिया गया है। और इसके अलावा विंध्या रीजन है, वहाँ पे टोमेटो या जो अदर हमारे वेजिटेबल आइटम्स हैं, उस पर ज़्यादा ध्यान दिया गया है। लखनऊ वाले रीजन में मैंगोज़ पे ध्यान दिया गया है, ठीक है, आंवला पर ध्यान दिया गया है। इस तरह से जो पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में जो मेजर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है, उसको मैक्सिमम उत्पादन के लिए, साथ ही साथ क्वालिटी आप जो प्रोडक्ट है क्वालिटी पे भी ध्यान देने के लिए और इसको रेगुलेट भी करेगा कि जो जो हमारे इंटरनेशनल लेवल की जो चाहिए, जिस क्वालिटी का हमारा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस चाहिए, वैसे यहाँ पे सूटेबल हो, वैसे रिक्वायरमेंट फुलफिल करे, इन सारे चीज़ों को यहाँ पे देखने की बात की गई है इस एक्सपोर्ट पॉलिसी में, ठीक है। तो क्वालिटी क्वालिटी को एश्योरेंस देना और वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट वाला और एग्रोक्लाइमेटिक जोन में जो सूटेबल्स हमारे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस हैं, उसके हिसाब से एग्रीकल्चर क्लस्टर बनाने की बात इस पॉलिसी में की गई है। ये हमारा दूसरा एक तरह से मेजर फीचर्स है। इसके अलावा प्राइवेट इन्वेस्टमेंट पर भी ध्यान दिया गया है। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट का मतलब है कि जिस तरह से जो जो हमारी इंटरनेशनल लेवल पे जैसे जिस क्वालिटी की जो एग्रीकल्चर गुड्स चाहिए, ठीक है, उसी क्वालिटी का यहाँ पे जो UP में पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट्स जो प्रोड्यूस हो रहे हैं आउटपुट, उसको मैचिंग करने के लिए प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को यहाँ पे इंकरेज किया गया है। और प्राइवेट इन्वेस्टमेंट से क्या करेंगे, यहाँ पे कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटीज बनाई जाएँगे, वेयर हाउसिंग बनाए जाएँगे और ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क को यहाँ पे लिंक किया जाएगा। इन सारी चीज़ों को हमारा एक्सपोर्ट जो पॉलिसी है 2019 उसमें बातें की गई है। और अभी कंक्लूजन में आप बता सकते हैं कि जो अभी रिसेंट में जो डेटा आया है 2021-22 का, उसमें बात किया गया है कि जो एग्रीकल्चर का एक्सपोर्ट UP में हुआ है वो 2016 से 2021 के बीच में एवरेज 5.42 परसेंट की एनुअल ग्रोथ हमारे एक्सपोर्ट में देखने को मिल रही है। और इस पॉलिसी में खासकर फ़िश का product, dairy product, fresh fruits, vegetable, ठीक है, इन सच इन सारी चीज़ों पे ध्यान दिया गया है कि UP इसमें ज़्यादा एक्सपोर्ट करे। तो कुल मिला के आप समराइज कर सकते हैं कि एग्रीकल्चर क्लस्टर बनाना, एक्सपोर्ट प्रमोशन सेंटर इस्टेब्लिश करना, प्राइवेट सेक्टर से इन्वेस्टमेंट लाना, इसके अलावा हमारा एग्रीकल्चर स्टार्टअप ओपन करना, इन सारे चीज़ों पे हमारा जो UP का Agriculture Export Policy है 2019 उसमें ध्यान दिया गया है। इन सारे ऑब्जेक्टिव से संभवतः आप देखोगे कि कुछ सालों में UP यहाँ पे जो पाँचवें पोजीशन पे है एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट करने के मामले में, वो दूसरे या पहले नंबर पे यहाँ पे आ सकता है। तो इस तरह से दोस्तों इस क्वेश्चन को आप यहाँ पे अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग एग्रीकल्चर के सेक्टर में UP का जो रोल है उसको हम लोग यहाँ डिस्कस किए और साथ साथ हम उत्तर प्रदेश की जो Agriculture Export Policy है 2019 का, के की फीचर्स को हम लोग यहाँ पे डिस्कस किए। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.